हेलो दोस्तों, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel free education पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करंट अफेयर्स के लास्ट सिक्स मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो लेक्चर में मैंने जितने भी क्वेश्चन को इंक्लूड किया है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के हैं। और दोस्तों, सभी क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं हमारे वीडियो लेक्चर की और बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना को किसने शुरू किया? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा देश जो है इसकी पचहत्तरवीं आज़ादी की वर्षगांठ है। कब है? तो दोस्तों पंद्रह अगस्त को है। हमारे देश को आज़ादी कब मिली थी? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली थी। और इस वर्ष यानी कि दो हज़ार बाईस में हमारे देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ है। और इसके उपलक्ष्य में दोस्तों जो गूगल है इसने इंडिया की उड़ान परियोजना को शुरू किया है। तो दोस्तों ये जो परियोजना है इसमें समृद्ध अभिलेखागार और कलात्मक चित्रण के जरिए हमारे देश की जो कहानी है इन पचहत्तर सालों की, इसको बयां किया जाएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत कब से शुरू की जाएगी? तो हमारे देश की पहली डिजिटल लोक अदालत इसकी शुरुआत की जाएगी तेरह अगस्त दो हज़ार बाईस से। कहां पर की जाएगी? तो राजस्थान में की जाएगी। देश की पहली डिजिटल लोक अदालत जो है इसका उद्घाटन कहां पर किया गया? तो राजस्थान के जयपुर में किया गया। अठारहवें अखिल भारतीय कानूनी सेवा प्राधिकरण की बैठक थी, इसके दौरान नालसा के चेयरमैन है यू यू ललित और इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। और अब हम आपको यहाँ पर बता देते हैं कि जो यू यू ललित हैं ये नालसा के चेयरमैन थे और अब ये हमारे देश के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो उनचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। लेकिन कितने कार्यकाल के लिए? तो सिर्फ पचहत्तर दिन के लिए ये हमारे देश के अगले मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। चलिए दोस्तों, ये जो लोक अदालत है इसके डिजिटलीकरण से आम लोगों को अपने घरों में आराम से न्याय प्राप्त करने की सुविधा होगी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस का उद्घाटन किस स्टेडियम में किया गया? तो अभी दोस्तों हाल ही में राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस का जो उद्घाटन है ये किया गया था अलेक्जेंडर स्टेडियम बर्मिंघम में। तो आंसर हमारा हो जाएगा अलेक्जेंडर स्टेडियम बर्मिंघम। बर्मिंघम में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक बर्मिंघम अमेरिका में है और ये जो बर्मिंघम है जहां पर अलेक्जेंडर स्टेडियम है ये कहां पर है दोस्तों? तो ये इंग्लैंड में है। इंग्लैंड के बर्मिंघम में राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस जो है इनको भी हाल ही में शुरू किया गया था और इनका समापन भी हो चुका है। और इस टॉपिक पे सर ने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, तो आप हमारे टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट में जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं।
के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है और गुड न्यूज़ ये है कि हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की अपडेटेड ई बुक जो है ये ई बुक लॉन्च हो चुकी है और इस ई बुक में आपके लिए 55 Plus topic wise current affair, साथ में ही आपको 1300 प्लस डिटेल एमसीक्यू दिए जा रहे हैं। तो इस प्रकार आपको टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यू जो है ये 5000 से ज़्यादा एमसीक्यू एक ही बुक में दिए जा रहे हैं। तो ये जो बुक है इसकी लिंक आपको कहाँ पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा बेहतरीन करने के लिए इस ई बुक को अभी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी के साथ में हम आपको बता दें कि हमारी साइंस की अपडेटेड ई बुक जो है ये ई बुक भी लॉन्च कर दी गई है। आप सभी की डिमांड पर इस ई बुक के लिए लॉन्च किया गया है। ये आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने A C B one double four double zero app launch किया? तो A C B one double four double zero जो ऐप है ये लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश सरकार ने। ये ऐप क्यों लॉन्च किया, क्या इसका उद्देश्य है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जगमोहन रेड्डी, वाई एस जगमोहन रेड्डी जो है ये आंध्र प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं और इनके द्वारा A C B one double four double zero app को लॉन्च किया गया। अब ये जो ऐप है किसके द्वारा डेवलप किया गया? तो एंटी करप्शन ब्यूरो यानी कि ए सी बी के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। और ये जो ऐप है दोस्तों ये लोगों के लिए राज्य में अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतें दर्ज करने के लिए डेवलप किया गया है। जैसे कि जो राज्य में अधिकारी हैं ये भ्रष्टाचार करते हैं तो इनके खिलाफ आप इस ऐप में अपनी शिकायत को दर्ज कर सकते हैं। इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगमोहन रेड्डी के द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका, मैक्सिको और कौन सा देश फीफा वर्ल्ड कप 2026 की मेजबानी करेगा? तो दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप आने वाला जो है जो कि 2026 में आयोजित किया जाएगा, इसकी मेजबानी किस किस को दी गई? तो अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा देश, इन तीनों को संयुक्त रूप से इस टूर्नामेंट की मेजबानी दी गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आगामी संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन जिसको कॉप 27 कहेंगे, इसकी थीम क्या होगी? तो कॉप 27 की जो थीम है ये है लाइफ। अब लाइफ क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होगा life style for environment, hindi में इसको हम कहेंगे पर्यावरण के लिए जीवन शैली। कॉप 27 जो है इसका आयोजन कहाँ पर होगा? तो मिस्र के शर्म अल शेख में 6 से 18 नवंबर तक इसका जो आयोजन है ये किया जाएगा। और दोस्तों जो लाइफ है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शुरू की गई एक वैश्विक पहल है। इस लाइफ में लाइफ का फुल फॉर्म क्या है? तो life style for the environment, ये इसका फुल फॉर्म है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ग्लोबल एसडीजी पायनियर के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो ग्लोबल एसडीजी और इसमें पायनियर के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय ये बन गए हैं रामकृष्ण मुक्काबिल्ली। रामकृष्ण मुक्काबिल्ली जो है ये संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट द्वारा मान्यता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में पैरा पावर लिफ्टर श्रेणी में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट कौन बन गए? तो दोस्तों अभी हाल ही में बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया था और इसमें पैरा पावर लिफ्टर श्रेणी में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट ये बन गए हैं सुधीर। जो सुधीर है इन्होंने Men's heavyweight power para power lifting में स्वर्ण पदक जीता है और ये अपने देश का पहला स्वर्ण पदक है इस श्रेणी में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को विश्व का सबसे सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया? तो विश्व का सबसे सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा जो है ये घोषित किया गया है हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पत्र सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के प्रधान महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो पत्र सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक जो है ये बन गए हैं सत्येंद्र प्रकाश। सत्येंद्र प्रकाश जो है ये एक अगस्त 2022 को पत्र सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में इन्होंने अपना पदभार ग्रहण किया। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो जयदीप भटनागर का स्थान लिया है सत्येंद्र प्रकाश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना? तो अर्थक्वेक अलर्ट ऐप और इसको लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य जो है ये बन गया है उत्तराखंड। इस ऐप के माध्यम से हम क्या कर सकेंगे? तो ये जो ऐप है इसके माध्यम से भूकंप के दौरान ही लोगों की लोकेशन का पता किया जा सकता है और लोगों को हम पूर्व ही भूकंप के आने की चेतावनी भी दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चिराग योजना को किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया? तो ये जो चिराग योजना है इसको शुरू किया गया है हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा। ये जो योजना है इसके तहत मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में उन विद्यार्थियों को दाखिला दिया जाएगा जो कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में आते हैं और इनके अभिभावक यानी इनके जो माता पिता पेरेंट्स हैं इनकी जो सालाना आय है ये लगभग एक लाख अस्सी हज़ार रुपये या फिर इससे कम हो, ऐसे सभी पात्र जो विद्यार्थी हैं इनको निःशुल्क में शिक्षा प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत, चिराग योजना के तहत। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में गुस्तावो पेट्रो किस देश के नए राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो गुस्तावो पेट्रो जो है ये बन गए हैं कोलंबिया देश के नए राष्ट्रपति। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान कहाँ बना? तो भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान ये बना है उत्तराखंड के रानीखेत में। ये जो मसाला उद्यान है इसको स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो भारतीय हिमालय क्षेत्र में विभिन्न मसालों को लोकप्रिय बनाना और उनके बारे में जागरूकता फैलाना, ये इसका प्रमुख उद्देश्य है। और ये जो उद्यान है इसको उत्तराखंड वन विभाग के अनुसंधान विंग के द्वारा विकसित किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में पांचवें सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन से बन गए? तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में पांचवें सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी जो है ये बन गए हैं सुनील छेत्री। और सुनील छेत्री जो है ये भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान हैं और अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल के इतिहास में संयुक्त पांचवें सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बन गए? तो ये बने हैं सुनील छेत्री। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है? तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बन गए हैं? तो ये बने हैं सुरेश एन पटेल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया? तो सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। कहां पर किया गया? तो बेंगलुरु में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कार्यालय में निदेशक के रूप में नियुक्त किसे किया गया है? तो पीएमओ की जो नई निदेशक हैं ये बन गई हैं श्वेता सिंह। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्ण रूप से नवीनीकरण ऊर्जा चलित भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बन गया? तो भारत का पहला हवाई अड्डा नवीनीकरण ऊर्जा से चलने वाला ये बन गया है दिल्ली हवाई अड्डा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 योजना को लागू किया गया? तो सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 योजना जो है ये शुरू की गई है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर B R Ambedkar school of economics का उद्घाटन किया? तो B R school of economics का जो उद्घाटन है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। कहां पर किया गया? तो दोस्तों बेंगलोर में इसका उद्घाटन किया गया है। और ये जो विश्वविद्यालय है इसके उद्घाटन के साथ में ही भारतीय संविधान निर्माता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और इनकी एक प्रतिमा का अनावरण भी किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया? तो लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का जो विमोचन है ये ओडिशा के मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है। दोस्तों ये जो पुस्तक है लॉकडाउन लिरिक्स, इस पुस्तक में संयुक्ता दास जो है इन्होंने अपनी कविताओं का संग्रह जो है ये संकलित किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन एवं सीईओ कौन बने? तो रेलवे बोर्ड और इसके नए चेयरमैन एवं सीईओ जो है ये बन गए हैं विनय कुमार त्रिपाठी। इन्होंने किसका स्थान लिया? तो सुनील शर्मा का स्थान लिया। और वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? तो ये अश्विनी वैष्णव है। रेल वालों के लिए यानी कि Group D वाले जो है रेलवे वाले, उनके लिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए निपुण परियोजना को शुरू किया गया? तो आपको याद रखना है, क्वेश्चन से ही एक फैक्ट मिल रहा है कि जो निपुण परियोजना है इसको किस लिए शुरू किया गया? तो श्रमिकों के कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए निपुण परियोजना को शुरू किया गया है। और किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया? तो केंद्रीय आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा इस परियोजना को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया जाएगा? तो विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र जो है ये बनाया जाएगा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में Gautam Adani the man who changed India नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये जो पुस्तक है ये लिखी है आर एन भास्कर के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है? आर एन भास्कर के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस फिनटेक प्लेटफॉर्म ने स्टोर पर विश्वसनीय और सुविधाजनक भुगतान ट्रैकिंग के लिए स्मार्ट स्पीकर को लॉन्च किया है? तो स्मार्ट स्पीकर को लॉन्च अभी हाल ही में किया है भारत पे ने। और क्यों किया है? तो दोस्तों अपने स्टोर पर विश्वसनीय और सुविधाजनक भुगतान ट्रैकिंग के लिए इसको लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में चुना गया? तो यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है रुचिरा कंबोज के लिए। किसके लिए चुना गया? रुचिरा कंबोज के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने बर्मिंघम 2022 में भारत को राष्ट्रमंडल खेलों का पहला एकल स्क्वैश पदक दिलाया? तो राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का पहला एकल स्क्वैश पदक जो है ये किसने दिलाया है? तो ये दिलाया है सौरभ घोषाल ने। किसने? सौरभ घोषाल ने दिलाया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए महालेखा नियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो भारत के नए महालेखा नियंत्रक यानी सीजीए के रूप में नियुक्त किया गया है सोनाली सिंह को और ये छब्बीसवीं नंबर की नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक बनी है। दोस्तों सोनाली सिंह जो है इन्होंने किसका स्थान लिया? तो इन्होंने दीपक दास का स्थान लिया है। अब दो टर्म्स होते हैं सीजीए और सीएजी। तो सीजीए का फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, ये होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट, और सीएजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिसको हिंदी में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहते हैं। तो दोस्तों हमारे देश की महालेखा नियंत्रक कौन बनी है? तो ये बनी है सोनाली सिंह। और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? तो ये है गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू जो है ये हमारे देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने सात नए जिले का गठन किया? तो अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल जो है इसने सात नए जिलों का गठन किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किसे इसरो का नया अध्यक्ष नियुक्त किया? तो इसरो के नए अध्यक्ष जो है दोस्तों ये बन गए हैं डॉक्टर एस सोमनाथ। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो डॉक्टर के शिवन का स्थान लिया है इन्होंने। अब बात हुई है इसरो की, तो ये हमारे देश की भारत की एक अंतरिक्ष एजेंसी है। इसका फुल फॉर्म कई एग्जाम में पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में इसको हम कहते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसकी स्थापना 1969 में हुई थी। मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर की हम बात कर रहे हैं, ये कर्नाटक के बेंगलुरु में है। वर्तमान में चेयरमैन कौन बन गए हैं? तो डॉक्टर एस सोमनाथ जो है ये इसके चेयरमैन बन गए हैं इसरो के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नितिन गडकरी द्वारा किस राज्य में छह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का उद्घाटन किया गया? तो नितिन गडकरी जो है ये हमारे देश के वर्तमान में केंद्रीय राजमार्ग एवं सड़क परिवहन मंत्री हैं और इन्होंने दोस्तों हाल ही में छह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो मध्य प्रदेश राज्य में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचपीसीएल भारत की 11 महारत्न कंपनियों में से एक है। हाल ही में एचपीसीएल के नए अध्यक्ष कौन बने? तो एचपीसीएल जो है दोस्तों 11 महारत्न कंपनियों में से एक है और एचपीसीएल के नए अध्यक्ष जो है ये बन गए हैं पुष्प कुमार जोशी। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो मुकेश कुमार सुराना का स्थान लिया है। एचपीसीएल इसका फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। दोस्तों हमारे देश में कितनी महारत्न कंपनियां हैं? तो इनकी संख्या ग्यारह है और अभी हाल ही में ग्यारहवीं महारत्न कंपनी कौन सी बनी थी? तो अक्टूबर 2021 को जो पीएफसीएल है, जिसका फुल फॉर्म होता है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इसको हमारे देश की ग्यारहवीं महारत्न कंपनी के रूप में घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के किस खिलाड़ी ने हाल ही में पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा में ऐतिहासिक कांस्य पदक जीता? तो पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा में ऐतिहासिक कांस्य पदक यानी कि जो ब्रॉन्ज मेडल है ये किसने जीता है? तो ये जीता है तेजस्विन शंकर ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के कितने नए वेटलैंड को अगस्त 2022 में वैश्विक रामसर स्थल का दर्जा मिला, जिससे इनकी संख्या चौसठ हो गई? तो दोस्तों अगस्त 2022 में हमारे देश में 10 नए वेटलैंड को रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया और इसी के साथ में हमारे देश में रामसर स्थल की संख्या कितनी हो गई है? तो ये चौसठ हो गई है। अगस्त 2022 में भारत में 10 नए रामसर स्थल को जोड़ा गया, जिससे वर्तमान में इनकी संख्या कितनी हो गई दोस्तों? तो चौसठ यानी कि सिक्सटी हो गई है। रामसर साइट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस शहर में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने चौथे ओएनजीसी पैरा खेलों का उद्घाटन किया? तो चौथे ओएनजीसी पैरा खेलों का जो उद्घाटन है किसके द्वारा किया गया? तो हरदीप सिंह पुरी के द्वारा किया गया। ये वर्तमान में हमारे देश के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं और ये उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो नई दिल्ली में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, छुआछूत मिटाने के लिए किस राज्य सरकार ने विनय सामरस्य योजना शुरू की? तो विनय सामरस्य योजना इसको शुरू किया गया है कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा। किस उद्देश्य से? तो छुआछूत को मिटाने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश में आयोजित होने वाले mega air combat exercise pitch black का हिस्सा बनेगा? तो मेगा एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज है पिच ब्लैक और भारत जो है ये किस देश के साथ में इसका हिस्सा बनने वाला है? तो ऑस्ट्रेलिया देश के साथ में इसका हिस्सा बनेगा भारत। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2022 के लिए world press photo of the year का पुरस्कार जीता? तो world press photo of the year का जो पुरस्कार है 2022 के लिए ये दिया गया है एम्बर ब्रैकन को। किस फोटो के लिए दिया गया? तो कमलुप्स रेसिडेंशियल स्कूल जो पिक्चर आपको यहाँ पर दिख रही है, इसके लिए एम्बर ब्रैकन को ये जो पुरस्कार है world press photo of the year का ये दिया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जुलाई 2022 में पांच भारतीय वेटलैंड साइडों को रामसर साइडों में शामिल किया गया, अब भारत में कुल कितने रामसर स्थल हो गए हैं? तो दोस्तों जुलाई 2022 में पांच नए रामसर स्थल बनाए गए थे, जिससे इनकी संख्या 54 हो गई थी। इससे पहले जब दो रामसर स्थल जोड़े गए थे 2 फरवरी को, कब जोड़े गए थे? 2 फरवरी 2022 को दो नए रामसर स्थल जोड़े गए थे, जिससे इनकी संख्या 94 49 थी। इसके बाद में पांच नए रामसर स्थल कब जोड़े गए? तो दोस्तों ये जोड़े गए हैं जुलाई 2022 में, जिससे इनकी संख्या कितनी हो गई? तो 54 हो गई। और अब अगस्त में कब दोस्तों? अगस्त में 10 नए रामसर स्थल जोड़े गए और इनकी संख्या वर्तमान में कितनी हो चुकी है? तो 64 रामसर स्थल जो है ये हमारे देश में वर्तमान में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने देश का पहला सुपर ऐप लॉन्च किया है? तो दोस्तों पहले हम ये जानते हैं कि सुपर ऐप क्या है। तो सुपर ऐप जो है ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जिसके जरिए यूजर्स जो है ये कई तरह की सुविधा इनको एक ही प्लेटफॉर्म पर प्रदान की जाती है। जैसे कई सारे जो ऐप है इनका काम जो है ये हमको एक ही ऐप प्रदान कर रहा है, तो उसको हम सुपर ऐप कहेंगे। और देश का पहला सुपर ऐप जो है ये किसने लॉन्च किया? तो ये टाटा कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है। इस सुपर ऐप का नाम क्या है? तो इसका नाम न्यू है और इसको अप्रैल 2022 में लॉन्च किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन पदभार ग्रहण करेंगे? तो हमारे देश के उनचासवें नंबर के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये कौन बनने जा रहे हैं? तो ये बनेंगे जस्टिस उदय उमेश ललित। दोस्तों इनका कार्यकाल कितना रहने वाला है? तो मात्र 75 दिन का इनका कार्यकाल है और ये 8 नवंबर 2022 को अपने पद से पदमुक्त हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस जो है ये मनाया गया है तेईस जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हजार रन पूरा करने वाले दूसरे भारतीय बल्लेबाज कौन बने? तो टी ट्वेंटी क्रिकेट और इसमें दस हजार रन पूरा करने वाले जो दूसरे भारतीय बल्लेबाज हैं ये बन गए हैं रोहित शर्मा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम किस केंद्रीय मंत्रालय की एक पहल है? तो स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम जो है ये आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय की एक पहल है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का मुख्य जी ट्वेंटी समन्वयक किसे नियुक्त किया गया? तो जी ट्वेंटी समन्वयक ये बनाया गया है हर्षवर्धन श्रृंगला के लिए। भारत के द्वारा दोस्तों 2023 में आयोजित किया जाने वाला है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन और इसके लिए पूर्व विदेश सचिव रह चुके हैं हर्षवर्धन श्रृंगला और इनको मुख्य समन्वयक नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2022 में किस देश की अध्यक्षता में शंघाई सहयोग संगठन का शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों सितंबर 2022 में आयोजित किया जाएगा शंघाई सहयोग संगठन का शिखर सम्मेलन और कहां पर किया जाएगा? तो उज्बेकिस्तान देश में इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना शुरू की? तो मुख्यमंत्री उद्योग क्रांति योजना जो है इसको शुरू किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 में जो होने वाला है इसका आयोजन अपने देश भारत में होगा और भारत के कहाँ पर? तो जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया जाएगा। अमिताभ कांत जो है इनको 2023 में जो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन होने वाला है उसके लिए अगला शेरपा नियुक्त किया गया है और कौन सा संस्करण है इस वर्ष? तो अठारहवां संस्करण है। अब यहाँ पर एक टर्म यूज हुआ है शेरपा, ये क्या होता है? तो एक राजनयिक होता है शेरपा जो कि शिखर सम्मेलन के पहले प्रारंभिक कार्य की देखरेख करता है। अब बात ही है दोस्तों जी ट्वेंटी की शिखर सम्मेलन की, तो हम जान लेते हैं सोलहवां शिखर सम्मेलन जो है ये कब और कहां पर हुआ? तो 2021 में और इटली में हुआ। सत्रहवां शिखर सम्मेलन जो है ये कब होना है? तो 2022 में और इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया जाएगा। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है ये दो में और भारत में इसका आयोजन किया जाएगा। बात बात हुई है जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी जो है ये उन्नीस देश और यूरोपीय यूनियन का समूह है। स्थापना कब हुई थी? तो 26 सितंबर 1999 को हुई थी। भारत जी ट्वेंटी का हिस्सा है। और जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन कब और कहां पर हुआ? तो अमेरिका में, और वर्ष 2008 में जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन जो है ये आयोजित किया गया था। दोस्तों ई बुक जो है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती हैं। और दोस्तों ये जो ई बुक है इनकी लिंक आपको कहाँ पर मिलेगी? तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन ई बुक की लिंक आपके लिए मिल जाएगी। आप अभी जाकर हमारी इस ई बुक को परचेस कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा चैलेंजिंग क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेशन में कमेंट करके देना है। और ये जो क्वेश्चन है ये मेरी ही प्रीवियस वीडियो यानी कि जो वेरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की लास्ट वीडियो थी मेरी, उससे ये क्वेश्चन लिया गया है। अगर आपने अभी इस वीडियो को नहीं देखा है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो जो है वो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। दोस्तों प्लेलिस्ट में जाकर आप हमारी मोर वीडियोस को देख सकते हैं। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस को आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।